तो हेलो गाइस, आज की इस बार वीडियो में हम btth के एपिसोड 90 को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। और अगर आपने पिछले बार एपिसोड नहीं देखो तो जाकर के जरूर से देख लेना है, मैं लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। तो चलिए बिना कोई बकवास किए बढ़ते हम वीडियो की तरफ। और जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि Xiao yan ने अपनी एंग्री बुद्ध लोटस को ऑल ग्राउंड डिमन बुश पर छोड़ दिया था, लेकिन उस एंग्री बुद्ध लोटस की फायर की वजह से ही पूरी जेनन अकेडमी तबाह होने वाली थी। अब ये सिचुएशन को देखते हुए वहाँ पर दो ओल्ड पर्सन अपेयर हो जाते हैं और अभी के लिए Xiao yan जो की बहुत सारी मेडिसिनल पिल को खाकर और अपने मुंह में से ब्लड को बाहर निकाल कर अपनी हैंड सील को बनाकर अपनी उस एंग्री बुद्ध लोटस को रोकने की कोशिश कर रहा था, जो कि जियानन एकेडमी को तबाह करने वाला था और ऑल ग्राउंड डिमन को किल करने वाला था। मगर तभी Xiao yan अपनी उस एंग्री बुद्ध लोटस के पास उन दो ओल्ड पर्सन को देखता है, जिन्हें देखकर Xiao yan बहुत ही हैरान हो जाता है। और अभी के लिए Xiao yan नहीं जानता था कि आखिर ये दो ओल्ड पर्सन है कौन, लेकिन Xiao yan को उसे फीलिंग आ रही थी कि ये दोनों ओल्ड पर्सन बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। अब जैसे ही Xiao yan अपनी एंग्री बुद्ध लोटस को गौर से देखता है तो वहाँ पर एंग्री बुद्ध लोटस की वजह से बहुत बड़ा फायरबॉल बन गया था, जो कि कभी भी फट सकता था। अब जैसे ही Xiao yan ये चीज को देखता है तो वो जल्दी से उन दोनों ओल्ड पर्सन से चिल्लाकर कहता है कि ओल्ड सीनियर आप प्लीज वहां से जल्दी से हट जाए, ये फायरबॉल फटने ही वाला है। अब Xiao yan की ये रिमाइंडर को सुनकर उन दोनों की ओल्ड पर्सन Xiao yan को बड़े आराम से देखते हैं, जिसकी वजह से Xiao yan की बॉडी में वो जो मेडिसिनल एनर्जी थी वो काम डाउन हो जाती है। अब जैसे ही Xiao yan अपनी बॉडी में ये चीज को देखता है तो वो पूरी तरीके से हैरान हो जाता है और वो सोचता है कि यार इन दोनों ओल्ड पर्सन को मेरी बॉडी की तरफ देखने से ही मेरी बॉडी की मेडिसिनल एनर्जी जो कि मुझे बहुत ही हार्म भी कर सकती थी वो इतना ज्यादा काम डाउन कैसे हो गई है, क्योंकि Xiao yan ने एक साथ बहुत सारी मेडिसिनल पिल को खा लिया था, इसकी वजह से Xiao yan को बहुत बड़ा साइड इफेक्ट भी होने वाला था और इवन के इसे किसी भी आर्म एक्सपर्ट की बॉडी फटने का खतरा होता है। अब जैसा कि उन दोनों मिस्टीरियस ओल्ड पर्सन की वजह से Xiao yan की बॉडी में Xiao yan की मेडिसिनल पिल की एनर्जी बिल्कुल सप्रेस हो गई थी, जिसे देखकर Xiao yan पूरी तरीके से हैरान हो गया था कि यार ये दोनों की एक्सपर्ट आखिर किस लेवल पर है, जो कि ये सिर्फ मुझे देखने से ही मेरी बॉडी में ये एनर्जी इस हद तक सप्रेस हो गई है। और अब इधर दूसरी तरफ इन दोनों ओल्ड पर्सन को देखकर हैंड फैम और फर्स्ट लॉर्ड सुकैन भी हैरान थे। और अभी के लिए फर्स्ट लॉर्ड सुकैन जो कि दूर खड़े इन दोनों की ओल्ड पर्सन को देखकर हैरान थे, वो इन दोनों के बुड्ढे को पहचान जाते हैं और वो इन दोनों के ओल्ड पर्सन को देखकर खुशी से कहते हैं कि ये दोनों के बुड्ढे जो कि अभी तक नहीं मरे वो फाइनली इन दोनों ने इस बैटल में इंटर्न करने का सोच ही लिया। अब इसके साथ ही जेनन एकेडमी के बहुत सारे एल्डर फर्स्ट लॉर्ड सुकैन से पूछता है कि ये दोनों के पर्सन आखिर है कौन, क्योंकि अभी के लिए उन जेनन एकेडमी की सभी की एल्डर्स की दाव की पूरी तरीके से सप्रेस हो गई थी और इधर उन दोनों की ओल्ड पर्सन की बॉडी में से कोई भी दाव की या एनर्जी नहीं थी निकल रही, लेकिन उनकी सिर्फ स्पिरिचुअल प्रेशर से ही वहाँ का माहौल पूरी तरीके से शांत हो गया था। अब इसके साथ ही फर्स्ट लॉर्ड सुकैन उन सभी के एल्डर से कहता है कि ये दोनों हमारे जेनन एकेडमी के एल्डर्स है और ये दोनों अपने आप को तब तक रिवील नहीं करते जब तक हमारी जेनन academy life and death की बैटल ना लड़ी हो। और अभी के लिए फाइनली इन दोनों ने इस बैटल में इंटरफेयर कर ही दी और अगर अभी के लिए ये दोनों अपेयर ना होते तो हमारी जेनन एकेडमी पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो ही जाती है। और अब फर्स्ट लॉर्ड सुकैन की ये बात को सुनकर सभी के एल्डर्स कहते हैं कि तो अच्छा ये हमारी जेनन एकेडमी की गार्डियंस है। और अब इधर हम देखते हैं उन दोनों के गार्डियंस को जो कि उन सभी के बातों पर कोई भी ध्यान नहीं दे रहे थे और वो दोनों Xiao yan के ऊपर से अपनी नजरें हटाकर Xiao yan की उस एंग्री बुद्ध लोटस को गौर से देखने लगता है, जो कि वो किसी फायर बॉल में बदल चुका था और वो किसी वक्त ही फट सकता था। अब उस फायर बॉल को देखकर वो दोनों के गार्डियंस एक दूसरे को बहुत ही हैरानी से देखता है, क्योंकि उन दोनों के गार्डियंस को उस फायर बॉल में से बहुत ही ज्यादा डिस्ट्रक्टिव स्ट्रेंथ महसूस हो रही थी। और फिर वो दोनों के गार्डियंस अपने कांपते हाथों के साथ बहुत सारी हैंडशी बनाना स्टार्ट कर देते हैं। और जैसा कि Xiao yan की इस एंग्री बुद्ध लोटस की वजह से पहले ही स्पेस में थोड़ी बहुत दरारें आ चुकी थी। तो उन दोनों के गार्डियंस ने अपनी हैंडशील्ड की मदद से उस स्पेस दरार को पूरी तरीके से खोल दिया था, यानी कि उन दोनों के गार्डियंस ने स्पेस में बहुत ही बड़ा दरार या होल बना दिया था। अब इसके साथ ही वो दोनों के गार्डियंस अपनी स्ट्रेंथ के साथ एक बहुत ही बड़ा स्पिरिचुअल हैंड बनाता है, जिससे वो उस फायर लोटस की फायर बॉल को उस स्पेस दरार में धकेल देता है। अब Xiao yan की उस एंग्री बुद्ध लोटस की फायर बॉल को उस स्पेस क्रैक में धकेलते ही वो दोनों के गार्डियंस उस स्पेस क्रैक को जल्दी से बंद कर देते हैं। और इधर सभी के लोग इन दोनों के गार्डियंस के इस एक्शन को देखकर पूरी तरीके से हैरान थे और वो कहते हैं कि किसी भी जगह पर स्पेस को इस तरह से फाड़ कर किसी भी चीज को इसमें धकेल देना या उसमें चले जाना एक इलाइट थाउजेंड लेवल का एक्सपर्ट ही कर सकता है। और हमें लगता है कि ये दोनों ऑल ग्राउंड डिमन गोड से बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। और फिर इसके साथ ही वो सभी के लोग कहते हैं कि आखिर ये दोनों के एक्सपर्ट है कौन। और अब इधर Xiao yan जैसे ही अपनी एंग्री बुद्ध लोटस को वहां पर से गायब होता देखते हैं तो वो एक सुक्का सांस लेता है, क्योंकि अभी के लिए Xiao yan को भी बहुत ही ज्यादा फिक्र थी कि उसके ये एंग्री बुद्ध लोटस की वजह से कहीं जियाना एकेडमी पूरी तरह से तबाह ना हो जाए, और अगर ऐसा हो जाता तो Xiao yan किसको जवाब देता अपनी इस हरकत के बारे में, और वो खुद ही इस सब का जिम्मेदार हो जाता और सब सबके नजरों में बुरा भी बन जाता। और अब इसके साथ ही Xiao yan कहता है कि मुझे अब नेक्स्ट टाइम के लिए हजार बार सोचना होगा इस एक्सटर्मिनेशन फायर लोटस को यूज करने से पहले कि मुझे इसे कहाँ और किस वक्त यूज करना है, क्योंकि Xiao yan ने अपनी इस एक्सटर्मिनेशन फायर लोटस में जो फोर्थ हेवनली फ्लेम यूज किया था वह एक फेक हेवनली फ्लेम थी जो कि थी लाइफ ट्रांसफॉर्मिंग फ्लेम, और Xiao yan ने उस लाइफ ट्रांसफॉर्मिंग फ्लेम को डिमन फ्लेम वैली के फर्स्ट लॉर्ड फैंडैंग से लेकर एब्जॉर्ब की थी, तो Xiao yan ने अभी उसमें से आधा ही यूज किया था। तो अब Xiao yan फ्यूचर में इस लाइफ ट्रांसफॉर्मिंग फ्लेम को सिर्फ एक बार ही यूज कर सकता है। और फिर हम देखते हैं फर्स्ट लॉर्ड सू कैन और लिटिल फेरी डॉक्टर Xiao yan के पास चले जाते हैं और अभी के लिए फर्स्ट लॉर्ड सू कैन Xiao yan को बड़े गौर से देखते हैं और वो ये कंफर्म करता है कि Xiao yan अभी के लिए ज्यादा इंजर्ड नहीं है। और फिर इसके साथ ही फर्स्ट लॉर्ड सू कैन Xiao yan से कहता है कि Xiao yan तुम मुझे फॉलो करो और इन दोनों के बूढ़े के सामने तुम कोई भी उल्टी सीधी बात मत करना। अब Xiao yan को ये कहकर फर्स्ट लॉर्ड सू कैन उन दोनों के गार्डियंस के सामने आ जाता है और उन दोनों के गार्डियंस को ग्रीट करके एक स्माइल के साथ कहता है कि ऑल बाय ऑल कैन, आप दोनों का बहुत ज्यादा शुक्रिया आज की इस बैटल में इंटरफेयर करने के लिए, वरना तो आज ये हमारी इनर एकेडमी पूरी तरीके से तबाह हो जाती और इस डौकी कॉन्टिनेंट से डिसअपियर हो जाती। अब ये सब सुनकर उन दोनों के गार्डियंस फर्स्ट लॉर्ड सुकैन की बेइज्जती करते हुए कहता है कि लिटिल फेलो सुकैन, तुम अपनी फर्स्ट लॉर्ड की जॉब को अच्छे से निभा ही नहीं पा रहे हैं, अगर इनर एकेडमी पूरी तरीके से तबाह हो जाती तो तुम इसका दस बार मरकर भी हर्जाना नहीं भर पाते हैं। अब ये बात को सुनकर जल्दी से Xiao yan उन दोनों के गार्डियंस को बीट करके कहता है कि आप दोनों के सर प्लीज आप फर्स्ट लॉर्ड सुकैन को ऐसा कुछ भी ना कहे, आज जो भी हुआ ये सब मेरी वजह से हुआ है, आपको जिसे ब्लेम करना है वो मैं हूँ, आप मुझे ब्लेम कर सकते हो इन सब के बारे में। और आप फर्स्ट लॉर्ड सुकैन Xiao yan की ये बात को सुनकर और Xiao yan को अपनी तरफ साइड लेता देखकर एक हल्की सी स्माइल कर देता है। अब Xiao yan की ये बात को सुनकर वो दोनों के गार्डियन Xiao yan को देखकर Xiao yan को कहता है कि लड़के तुम वही हो ना जब तुम पहली बार जेनन एकेडमी में आए थे और तब के वक्त तुम्हारे पास ग्रीन लोटस कोट फ्लेम थी जो कि एक हेवनली फ्लेम है। अब ये बात को सुनकर Xiao yan अपने हाथ को मलते हुए हाँ में सर हिला देता है और वो सोचता है कि यार मैं इन दोनों बुड्ढों को अब तक याद हूँ। और फिर इसके साथ ही वो दोनों के गार्डियन Xiao yan से कहते हैं कि अब के वक्त Xiao yan तुम सिर्फ एक दादूसी के लेवल पर थे, लेकिन तुम इन चंद सालों में इस लेवल पर कैसे पहुंच गए। और फिर वो कहता है कि लगता है कि हमारी जेनन एकेडमी ने इतने सालों बाद एक बहुत ही जीनियस स्टूडेंट को जन्म दिया है और अगर अभी के लिए हमारे जेनन एकेडमी के हेड मास्टर उस मैन टैंग को पता चल जाए तो Xiao yan वो तुम पर बहुत ही ज्यादा गर्व महसूस करेगा। अब इन दोनों गार्डियंस में से एक गार्डियन Xiao yan से कहता है कि लड़के मुझे लग रहा है कि अब तुम्हारी बॉडी में एक से ज्यादा हेवनली फ्लेम्स है और तुम कैसे इन हेवनली फ्लेम्स को अपनी बॉडी में इस तरह से स्टेबल कर पा रहे हो। ये हेवनली फ्लेम तो आपस में कोलाइड करके फट भी जाती है जिससे कि वो बंदा मर जाता है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि तुम इसे किसी स्पेशल की मेथड के बगैर इस तरह से तुम अपनी हेवनली फ्लेम को कंट्रोल कर पा रहे हो। और हाँ लड़के, अगर तुम्हारे पास इस तरह की कोई की मेथड है तो तुम्हें फ्यूचर में बिल्कुल केयरफुल रहना होगा जबकि वक्त तुम जेनन एकेडमी से बाहर निकलोगे तो। अब ये सब सुनकर Xiao yan बहुत ही ज्यादा रिस्पेक्टफुल वे में उन दोनों के गार्डियन से कहता है कि मैं छोटा लड़का आप दोनों से ही अच्छे से सीख पाऊंगा, जिस पर वो दोनों के गार्डियन से हल्की सी स्माइल कर देता है। और फिर इसके साथ ही वो दोनों के गार्डियन Xiao yan पर से अपनी नजरें हटाकर लिटिल फेरी डॉक्टर को बड़े गौर से देखने लगता है। और जब लिटिल फेरी डॉक्टर उन दोनों के बुड्ढे को अपनी तरफ घूरता हुआ नोटिस करती है तो उसकी बॉडी में हल्की हल्की दाव की सर्कुलेट होना स्टार्ट हो जाती है, जिसके साथ ही उन दोनों गार्डियंस में से एक गार्डियंस कहता है कि मुझे यकीन नहीं आ रहा कि मैं इतने सालों बाद एक और विलफुल फिटनेस बॉडी को पोजेस करने वाले पर्सन को देख पाऊंगा, मगर बदकिस्मती से जो भी पर्सन विलफुल फिटनेस बॉडी को पोजेस करता है उसकी किस्मत बहुत ही ज्यादा खराब होती है और वो बहुत ही ज्यादा दर्दनाक मौत मरता है। अब हॉस्टलर सुकैन जब ये सुनता है तो वो गुस्से में अपनी आंखें घुमाते हुए उन दोनों के बुड्ढे को डांटते हुए कहता है कि तुम दोनों इतने सालों बाद जेनन एकेडमी में अपेयर हुए हो और तुम दोनों ने दूसरों को डराना शुरू भी कर दिया, और अगर तुम पहले ही यहाँ पर अपेयर हो जाते तो यहाँ पर यह फाइट ही ना होती। और तुम दोनों को इस बात का भी पता है कि ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट की स्ट्रेंथ कितनी ज्यादा है, और तो और तुम ये भी भली बात ही जानते हो कि मैं इसको अकेला नहीं रोक सकता, और अगर Xiao yan इस बैटल में आगे ना बढ़ता तो तुम्हें तो पता ही है कि जेनन एकेडमी की किस्मत आखिर क्या होती। और अभी के लिए फर्स्ट लॉर्ड सुकैन को इन दोनों के गार्डियंस पर बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ गया था, क्योंकि वो दोनों नवाबों की तरह पीछे बैठकर सारा तमाशा देखते रहते थे और इन पर आकर जब वो अपेयर हुए तो उन्होंने फर्स्ट लॉर्ड सुकैन की बेइज्जती भी कर दी और लिटिल फेरी डॉक्टर को थोड़ा बहुत डराना भी शुरू कर दिया। अब ये चीज देखकर और सुनकर फर्स्ट लॉर्ड सुकैन तप चुके थे और वो उन दोनों से कहता है कि तुम दोनों इस जेनन एकेडमी के कोई सेवियर नहीं हो, तुम दोनों स्लीपिंग मैनेजर्स हो जो कि हर वक्त सोते रहते हो। और जहां तक बात रही हमारी हेडमास्टर की तो उसे गए हुए कई साल हो गए, लेकिन वो अब तक जेनन एकेडमी में वापस नहीं आए। और बात करूँ तुम दोनों की गार्डियंस की तो तुम दोनों बिल्कुल बंदरों की तरह कहीं पर छुपे हुए थे और इतने सालों बाद आज तुम दोनों ने अपनी शक्लों के दर्शन मुझे करवा दिए और इतनी बड़ी एकेडमी को तुम सबने संभालने के लिए मेरे कंधों पर छोड़ दिया। अब फर्स्ट लॉर्ड सुकैन के मुंह से ये सारी बेइज्जती सुनकर वो दोनों के बूढ़े बेशर्मों की तरह हंसने लगता है, क्योंकि वो दोनों भी जानते थे कि उन दोनों ने इतने सालों तक बगैर किसी की फिक्र किए बड़े ही ऐसी वाली जिंदगी गुजार रही थी। लेकिन फिर उन दोनों के गार्डियंस खांसते हुए फर्स्ट लॉर्ड सुकैन से कहता है कि हमने भी तो ये सब सहा था जबकि वक्त हम दोनों इस जेनन एकेडमी के फर्स्ट लॉर्ड थे। और तो और तुम हेड मास्टर के बारे में क्या कहते हो जो कि इतने सालों से वापस जेनन एकेडमी में नहीं आया, और क्या तुम्हें यह नहीं लगता कि हमारा हेड मास्टर भी हमारी तरह इतना ज्यादा इन रिस्पॉन्सिबल पर्सन है, तुम उसके बारे में क्या कहना चाहोगे? अब इसके साथ ही फ़र्स्ट लॉर्ड सुकैन इन दोनों की गार्डियंस की बात को सुनकर बहुत ही ज्यादा पछताते हुए कहता है कि अगर मुझे उस वक्त पहले से ही पता होता कि फ़र्स्ट लॉर्ड की ड्यूटी इतनी ज्यादा होती है तो मैं तुम दोनों की फ़र्स्ट लॉर्ड की सीट को कभी भी ना लेता। और फिर इसके साथ ही फ़र्स्ट लॉर्ड सुकैन Xiao yan की तरफ़ मुड़कर Xiao yan से कहता है कि तुम इन दोनों गार्डियंस को ओल्ड बाय और ओल्ड कैन के नाम से इसे पुकार सकते हो, और ये भी किसी टाइम में जेनन एकेडमी के फ़र्स्ट लॉर्ड हुआ करते थे, बिल्कुल मेरी तरह, लेकिन अभी के वक्त ये दोनों रिटायर हो चुके हैं और अपनी जिंदगी में लोनियाबाजी कर रहे हैं। अब ये सुनकर Xiao yan जल्दी से उन दोनों को फिर से ग्रीट करने लगता है, लेकिन तभी वो दोनों के गार्डियन Xiao yan को ग्रीट करने से रोक देता है। और इसके साथ ही वो एक जगह पर खाली स्पेस में देखते हुए एक बहुत ही ज्यादा स्ट्रेंज स्माइल के साथ कहता है कि वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट काफी साल हो गए हम दोनों को मिले हुए हैं और मुझे यकीन नहीं आ रहा कि हम आज के दिन इस हालत में मिलेंगे, क्या तुम हमसे मिलना नहीं चाहोगे? अब Xiao yan उन दोनों के गार्डियंस को इस तरह से बिहेव करता देखकर उस जगह पर देखने लगता है जहां पर वो दोनों के गार्डियंस देखकर कुछ बोल रहे थे। और जब Xiao yan उस जगह पर देखता है तो कोई भी नहीं था, बिल्कुल खाली स्पेस थी। लेकिन Xiao yan अच्छी तरीके से जानता था कि वो दोनों के गार्डियंस इस तरह से बेफालतू की बातें नहीं कर रहे होंगे, जरूर वहाँ पर कोई ना कोई सीक्रेट होगा। अब इसके साथ ही वो दोनों के वॉल गार्डियंस उस खाली जगह पर देखकर फिर से कहता है कि वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट तुम अभी के वक्त भी वही सेम बास्टर्ड हो और तुम जो अभी अपने स्पेस क्राफ्ट में छुपे हुए हो तो तुम्हारा ये मेथड हम दोनों के सामने बिल्कुल यूजलेस है। अब इसके साथ ही वॉल कैन अपने हाथ के सिर्फ इशारे से ही उस जगह को फाड़ कर रख देता है और उसे स्पेस में एक लंबी सी लाइन खींच देता है जिससे कि वो स्पेस फट जाता है। अब इसके साथ ही हम देखते हैं उस स्पेस में से एक ह्यूमन फिगर निकलता है जो कि अभी के लिए बहुत ज्यादा जख्मी थे और उसकी हालत पूरी तरीके से खराब थी, बिल्कुल गली के खारसी कुत्ते की तरह। अब वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट की ये हालत को देखकर Xiao yan बिल्कुल हैरान हो जाता है और वो कहता है कि ये तो वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट है, क्या ये मेरे एक्सटर्मिनेशन फायर लोटस से मरा नहीं, ये सर्वाइव कैसे कर गया? और इधर फ़र्स्ट लॉर्ड सुकैन भी वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट को अभी के लिए जिंदा देखकर बहुत ज्यादा हैरान थे। और अभी वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट भले ही Xiao yan की एक्सटर्मिनेशन फायर लोटस से बच गया हो, लेकिन वो Xiao yan की एक्सटर्मिनेशन फायर लोटस से पूरी तरीके से अधमारा हो चुका था और उसके सारे कपड़े जल चुके थे और अभी के लिए वो आसमान में बिल्कुल नंगा खड़ा हुआ था और उसके बॉडी पर बहुत ही ज्यादा गहरा घाव भी थे, जिसे देखकर सभी के लोग बता सकते थे कि ये भले ही Xiao yan के अटैक से बच गया हो, लेकिन इसके बदले में वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट को बहुत ही ज्यादा हैवी प्राइस पे करना पड़ी है। अब इसके साथ ही वो जख्मी नंगे पुंगे वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट Xiao yan को बड़े गुस्से से देखता है, लेकिन तब भी उसकी नजर जेनन एकेडमी के उन दोनों के गार्डियंस पर पड़ जाती है, जिसे देखकर वो नंगा वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट पूरी तरीके से कांप जाता है और वो अभी के लिए बहुत ही ज्यादा डर चुका था और वो डरते हुए कहता है कि बाइली कैन मो तुम दोनों, मुझे यकीन नहीं आ रहा कि तुम दोनों के बुढ़े अभी तक जिंदा कैसे हो। अब ये सुनकर वॉल बाय और वॉल कैन जल्दी से वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट की बेइज्जती करते हुए उसे कहता है कि अभी तुम पहले अपनी हालत देखो जो कि कुत्तों से भी बदतर हो चुकी है और जब के लिए तुम अभी तक जिंदा हो तो भला हम कैसे मर सकते हैं। अब इधर नंगे पुंगे वॉल ग्राउंड डिमन वो जेनन एकेडमी में इन दोनों के गार्डियंस को देखकर पहले ही डर चुका था और अभी के लिए उसे जरा सा भी यकीन नहीं था कि इन दोनों के गार्डियंस में से किसी एक को भी हरा पाएगा और उसे ये अच्छी तरीके से पता था कि ये दोनों के गार्डियंस और फ़र्स्ट लॉर्ड सुकैन और ऊपर से उसके साथ लिटिल फेरी डॉक्टर और Xiao yan भी है, तो उसे आज यहाँ से बचकर निकल पाना बिल्कुल नामुमकिन है। अब इधर दूसरी तरफ फ़र्स्ट लॉर्ड सुकैन चिल्लाते हुए उन दोनों के गार्डियन से कहता है कि वर्ल्ड बाय और वर्ल्ड कैन आप इस नंगे पुंगे वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट को यहाँ पर से जिंदा बचकर ना जाने देना, क्योंकि इसके डिमन फ्लेम बेली के हाथों पिछले साल हमारे जेनन एकेडमी के बहुत सारे स्टूडेंट पिछले साल मारे गए थे और अगर आप दोनों ने इसे ऐसे ही जिंदा जाने दिया तो आने वाले टाइम में यह हमारे जेनन एकेडमी के लिए बहुत ज्यादा खतरा बन जाएगा।
और फ़र्स्ट लॉर्ड सुकैन की ये बात को सुनकर वो दोनों के गार्डियंस बहुत ही ज्यादा इमोशनल हो गए थे, क्योंकि अभी के लिए उन्हें जेएनएन एकेडमी के स्टूडेंट्स के मौत का बहुत ही ज्यादा अफसोस हुआ था। और इसके साथ ही वो ये भी जानते थे कि कोई सेवन स्टार दुजुंग लेवल का एंसेस्टर आने वाले टाइम में जेएनएन एकेडमी के लिए बहुत ही बड़ा खतरा भी हो सकता है, क्योंकि अगर इस बंदे को ज़िंदा छोड़ दिया जाए तो ये अपने रिट्रीट में रहकर बहुत ही ज्यादा पावर को इंक्रीज कर लेगा और हो सकता है कि वो आने वाले टाइम में इन दोनों गार्डियन से भी बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाए। तो तब के टाइम उसे कौन रोकेगा, क्योंकि हमारे जेनन एकेडमी के हेड मास्टर को तो लोंडियाबाजी करने से फुर्सत ही नहीं है। इसलिए वो दोनों के गार्डियन सोचता है कि हमें इस नंगे पुंगे वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट को ज़िंदा ही नहीं छोड़ना चाहिए। और तो और अभी के लिए वर्ल्ड बाय रोल कैन को अपनी थाउज़ेंड लेवल का ब्रेक थ्रू करने के लिए एक बहुत ही बड़ी लंबी रिट्रीट में जाना था। इसलिए वो दोनों के वॉल गार्डियंस नंगे पुंगे वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट को बड़े ही नशेली नज़र से देखने लगता है, जिसे देखकर वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट काफ़ी ज्यादा शर्मा जाते हैं। लेकिन तभी वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट अपनी पिछवाड़े को ढकते हुए उन दोनों से कहता है कि ये वीडियो खत्म हो चुका है, तो इसलिए मेरे पिछवाड़े को इस तरीके से मत घूरो, जाकर के पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो यहाँ तक देख लियो तो खड़ा करके वीडियो को भी लाइक कर दो और इसका नेक्स्ट एपिसोड भी जल्दी आ जाएँगे। तब तक के लिए बाय बाय, खाओ पियो और मस्त रहो।